नवस्कार दोस्तो में राउल सास्थिरी सवगत करता हूँ आपका दोस्तो आजम चर्चा करेंगे सुरिय ग्रह के बारे में सुरिय ग्रह जो कि चन्द्रमा की तरह बहुत ही इंपोर्टेंट ग्रह है जो की आपकी जिंतकी में अपना एक एहम रोल अदा करता है सूरिय गर्या किस चीज के कारक माने जाते हैं और कौन सी ऐसी कंडिशन बनती है जिसमें सूरिय गर्या खराब हो जाते हैं निर्बल हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं और अगर सूरिय गर्या कमजोर हो गए, खराब हो गए तो उसके क्या effect होंगे आपके उपर वो कौन सी ऐसे नकरातमक फल आपको देखने को मिलेंगे और अगर सूर्य गर्या नकरातमक फल दे रहे हैं तो आप कौन सी ऐसी विधी करें किस तरह की विधी करें क्योंकि हर conditions में आप अलग तरह की विधी करेंगे उपाए अलग अलग होते हैं यह आप धाना कियेगा हर conditions में आप बीज मंतर नहीं कर सकते हर conditions के अंदर आप रतन धारन नहीं कर सकते माप किज़े बीज मंतर तो आप हर विधी में कर सकते हैं दान हर condition में नहीं कर सकते हैं आपकी confidence आत्मबल का कारक होता है समाज में मान समान परतिष्टा का कारक सूर्य होता है राजा के सबूरूप मना गया है यानि गरहे में राजा मना गया है तो राजा जैसे जिन्दकी देने के लिए कारक करें जो होता है वो सूर्य होता है पिता का कारक माना जाता है सूर्य ज सीधी आँक्त रख्त प्रभामेबादा और सिर दर्ध इन सब चीजयों बिमारी। के कारक भी सूर्य घरह माने जाते हैं। इस सरकरी मह्कमें यह आप लाब मिलेगा नहीं मिलेगा सूर्य देव। साथी साथ administration और management के जो कारक गरह होते हैं वो सूरिय होते हैं leadership के initiative जिसकी power जो देता है वो सूरिय देता है तो देखें सूरिय कुंडली के अंदर एक बहुत ही important गरह है अगर किसी का सूरिय वीक है तो उसमें confidence की बहुत कमी होगी उसमें confidence के साथ साथ निरित्व की management की बहुत ज़्यादा आपको कमी अभाव देखने को मिलेगा अब देख लेते हैं कि और क्या क्या अगर सूरिय कमजोर हो है पहले यह मैंने बता दिया कि सूरिय किस की चीज के कारक है अब देखते हैं कि किस conditions के अंदर सूरिय को कमजोर माना जाएगा देखिए अंस समझिए यह मैंने एक example लिया है मकर लगन का यहाँ पर लगन कोई सी भी हो सकते हैं सिर्फ आपको समझाने के लिए लिया है अंस समझिए जैसे यह मकर लगन है इसमें सूरिय कहीं न कहीं जरूर होंगे अगर सूरिय देव जीरों से तीस के बीच में हर गर्या की डिगरी होती है अंस होती है अगर सूर्य देव अगर जीरों से तीन यानि बालवस्ता या 27, 26, 29, 30 वरतवस्ता या मरतवस्ता में पड़े हैं तो वो फिर ना के बराबर फल देंगे अब यहाँ पे गोर करने वाली बात है कि कुण्डली के अंदर वो कारक है और उनकी अगर डिगरी कम हो गई तो वो अपने नकरात्मक फल तो नहीं देंगे पर जो उनके सकरात्मक फल होंगे उसमें बिल्कुल कम ही आ जाएगी तो अंस जो होता है वो देखना पड़ता है कि किसी गरह के कितने हैं दूसरे भाव दूसरी कंडिसन तरिक भाव देखे कोई भी लगन हो साय सूर्ये कारक हो या मारक हो सूर्ये देव अगर 68-12 भाव में होते हैं तो उनको मारक इनको तिरिक भाव में वो एक नकरात्मक फल देने वाले बनते हैं और अगर कुंडले में मारक होके बैटे हो तो और अपना दूस परिनाम देखने को आपको नकरात्मक फलों में उनकी वर्द्धी हो जाएगी और 68-12 में सूर्ये बिलकुल भी अपना अच्छा फल नहीं देते हलाकि सूर्ये जो हैं वो आत्मा के कारक मनते हैं तो उनको तिरिक भाव का दोस नहीं लगता पर फिर भी 6-8 भाव में वो नकरात्मा फल देंगे वो किस तरह की होंगे? थो मैं आपको बताने जा रहा हूँ पर फिलाल में बता रहा हूँ कि किस अवस्त्या के अंदर हम उनको मारक समझेंगे यानि नकरात्मक फल देने वाले मनेगें मारक तो देखिए जैसे मारक लगन आप यह देखे किस लगन के अंदर वो मारक माने जाते हैं जैसे यह दस है मकर और कुम लगन में सूरिय को मारक माना जाता है तो देखिए सूरिय जो है मकर लगन भी है और सूरिय जो छटे भाव में बैठे तो प्रबल मारक हो गए हैं यह नीच का सूर्य भी बहुत ज़्यादा असुप फल देता है। इसके साथ पाप ग्रह से दरश्ट हो। सूर्य कहिपे भी हो। और राहू और सनी की उन पर दरश्टी हो। या केतु की दरश्टी हो। यानि पाप ग्रह की उन पर दरश्टी हो। तो भी सूर्य अपने नकर अत में अगर सूर्य हैं या फिर मारक हैं और सनी उर राओ यालि पाप ग्रह की दरस्टी उस पे पढड़ रही है तो तब वो अपना ज़्यादा नकरत्मक फल देंगे अगर कुंडरली में मारक हैं अंसकाम है तो वो अपना सकरत्मक पर वो कमजोर इस्थिति मायमाने जाएंगे, कारक हैं, पाप गरह से दरश्ट हैं, तो भी वो अपना सुप फल नहीं दे पाएंगे, तिरिक भाव में बेटे हैं, नीच के हैं, यानि तिरिक भाव 6-8-12 में बेटे हैं, जब ज़्यादा नकरात्मक फल देंगे, नीच के हैं जो सूरिय है मान सम्मान का कारक माना जाता है तो ऐसे आदमे को बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद में समाज में या अपने कुटुम के अंदर वो मान सम्मान वो ख्याती नहीं मिल पाती नमबर एक, नमबर दो सूरिय पिता का कारक है अगर सूर्य की ज़्यादा condition खराब हुई ज़्यादा मतलब तिरिक भाव में हुए या नीच के हुए माराख होके पाप से दरश्टी हुई खास तोर से सनी की उन पर तीसरी दरश्टी सात्वी दरश्टी या दस्वी दरश्टी हुई इंद्रस्टी होती है सनी की तीसरी, साथवी, दसवी वो उनमें से कोई एक सूरिय पे पड़ जाया और सूरिय खराब हो तो सूरिय के नगरातमा फल जो मिलेंगे आपको या तो जातक को पिता का लाब नहीं मिलेगा अब पिता का कैसा लाब नहीं मिलेगा? या तो पिता से दूर रहेगा या पिता से मदबेद होगा मतलब मदबेद के कारण दूर रहेगा या पिता की तकलीफ होगी मतलब पिता को दिक्कत होगी स्वास्त में खराबी होगी या स्वास्त के कारण या किसी कारण वस पिता की हो सकता है कि जल्द ही उनका देहान्त हो जाए कुछ इस तरह के कारण बन जाते हैं पर जादा यही बनेंगे जब सनी जो सूरिय जादा रूप से पिड़ीत हो तीसरा सूरिय अगर खराब है तो जाता कि अंदर confidence की कमी होती है वो कुछ भी निन्दे लेने से गबराता है जातक क्योंकि सूरिय जो है राजा के कारक माना जाता है तो सब कुछ होने के बाद भी राजा जैसी जिन्द की नहीं जी पाता सब कुछ होने के बाद भी सूरिय अगर आपके मजबूत है और आप जातक जो राजनिति के छेतर में जाना चाता हो या फिर मुखिया, कुछ भी जहां पर परति निद्यु का उसको मुखा मिले, वहां पर उसको पहुत अच्छे फ़ल नहीं मिलते राजनेति के छेंदे में भी अगर कतम रख लेगा, तो कुछ कारण बाद उसको फिर वापस आजाना पड़ेगा सूर्य जो है, गुवर्मेट नोकरी का भी कारक मना जाता है, तो अगर सूर्य खराब है, 6-8-12 में बैटा है, तो ऐसे जात्कों को गुवर्मेट नोकरी में भी बहुत दिक्कत आती है या फिर कोई कारिय कर रहे हों, जैसे ठेकेदारी, जहां से गुवर्मेट महकमा जरूर आता हो, तो भी वहाँ पर सूर्य आपको प्रोब्लम दे देगा, जातक कि पैसे फच जाएगे, जैसे ठेकेदारी कर रहे हैं, EMD फच जाएगी, या उनकी सिकोर्टी जब थो सकती है या उनकी पैमेट में डिल हो जाएगे, इस तरह की चीजे भी देखने को मिलती हैं, साथ ही साथ जिसका सूर्य खराब हो, क्योंकि ये जो है सुरन को भी जो गोल्ड है उसके भी कारक मने जाते हैं, तो आप देखेंगे जिसका सूर्य खास्तों से नीच का हो, या तिरिक भ हो जाता है, या किसी ना कारण वस वो खरीद नहीं पाते हैं, या उनकी उनके पास जूट नहीं पाता है, या उनको सूट नहीं करता है, उसके पहन बाद उन्हें दिक्कत होना, इस तरह की चीजे भी देखी जाती है, साथ ही साथ सूर्य अगर खराब है, खास तोर से अग मनलब hearts related दिकत हो सकती है, खास्तोर चेज चीजे आखों के विकारक माने जाते हैं, तो जातक को किसो रुबस्ता में चस्मे लगने के चांची बढ़ जाते हैं साथी साथ 6-8 में बैठा हो सूरिये और पाप गरह से दरश्ट हो तो क्योंकि सूरिये जो है इगो के भी कारक माने जाते तो ऐसा जाता के एहंकारी हो सकता है अपने एहंकार में अपने काम बिगाड लेने वाला होगा 6-8 बारा में बैठा के विटामिन D की भी कमी कर देता है सूरिये देव तो देखिए सूरिये देव कुंडली के अंतर इतने मैतवपून गरह है किसी तरह से मैंने बता दिया किस कंडिशन में वो खराब है तो आप क्या ऐसी विदी करें कि जिसमें वो आप उनको मजबूत कर सके देखिए कुंडली में अगर सूरिये कुंडली में कूडी सूरिये अगर कारक है कारक मतलब अगर मेश लगन है वर्चिक लगन है यहाँ पे एक लिखा है आठ लिखा है या सिंग लगन है पांच लिखा है करक लगन है धनू लगन है नो लिखा है या बारा लिखा है लगन में यानि ये लगन है मीन लगन है तो इनमें सूरिय कारक माने जाते हैं और वो केंदर त्रिकोन में हो और उनका अंसकम हो तो आप ऐसे में मानिक धरन करने मानिक धरन करना बहुत अच्छा रहेगा इसमें सूरिय को बल मिल जाएगा और ऐसे जातक को सूरिय के अच्छे परिनाम मिलेंगे यानि सूरिय से related जिस चीज के कारक होते हैं सूरिय देव और जहां बैठे हैं जहां दरस्टी कर रहे हैं उससे related फैदा होगा पर किस कंडिशन में सूर्य अगर कारक हैं, तो ही आप पहनेेगा, पाप गरई से दरश्ट हैं, तब आप सूर्य का रतन मानिक पहनेंगे, तो आपको अच्छा फैता मिलेगा, सूरिये त्रिक भाव में बैठे हैं तो ऐसे में अगर कारक है त्रिक भाव में बैठे हैं तो सूरिये का बीज मंतर करिए या मारक है तो तब भी बीज मंतर करिए मतलब सिंग लगन होके सिंग लगन है और सूरिये खुद 6-8-12 में बैठ गए तो यहाँ पे उनका उपाई मत करिएगा, उनका बीज मंतर करिएगा, फैदा मिलेगा कारक होके 6-8-12 में बैठे हैं तो बीज मंतर भी कर सकते हैं, सूरिय के उपाई भी कर सकते हैं सूरिय के उपाय कैसे करें देखे गुड गेहों के कारक माने जाते हैं सूरिय देव तो रविवार के दिन गुड का और गेहों का दान करना बहुत फायदे मंद होगा साथी सूरिय अगर खराब है तो सूरिय को जल देना सूरिय को रविवार को जल देना या परते दिन जल देना जल देके जैसे भी आप जल दे तो जल मेंसे सूरिय को देखे और जो किरने हैं उनका लाब उठाए तो आपको सूरिय देऊ बहुत अच्छा फल देंगे मारक के कंडिशन में हमेशा बीजमंतर करिए और उनका दान करिए दान जैसे कि मैंने बताया है गुड का, चने का, गेहूं का दान कर सकते हैं रभी वार को नीच के हैं तो रतन का भी मत पहने नाम का दान करें ऐसे में बीजमंतर करेंगे तो आपको बहुत अच्छा फायदा होगा पाप कर ऐसे दरस्ट हैं और कारक है तो आप रतन भी पहन सकते हैं बीजमंतर भी कर सकते हैं तो देखी इनके महध्यम से जो मैंने कंडिशन बताई इनके महध्यम से आप सूर्य को अगर वो कमजोर है तो उनको आप प्रबल बना सकते हैं यानि अगर वो कारक है अच्छा फल नहीं दे पारे तो आप उनको मजबूत करके सकरात्मख बनाएंगे अच्छे फल देंगे नक्रात्मख है तो उनके नक्रात्मख में आपको कम ही आजाएगी तो इस तरह से इस कंडिशन्स में आप सुर्य देव को मजबूत कर सकते हैं पर दोस्तों आज मैंने आपको स्रल तरीके से बताने की कुशिश करें कि किस कंडिशन में सूरिये आपको अच्छी परिणाम देंगे मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा धन्यवाद